Hare Krsna. तो आप सबका स्वागत है। ये हमारा करीबन मुझे लगता है पांचवा या छठवां दिन है। आज कल हमने बहुत सारे विषयों पे चर्चा किया, साधु के ऊपर, भगवान शिव जी की महिमा के ऊपर, आध्यात्मिक जीवन की के महात्म्य के ऊपर, और ऐसे अनेक विषयों पे हमने चर्चा किया। और आज हम जो चर्चा करेंगे वो चर्चा करेंगे भगवान शिव जी, सॉरी भगवान जो सॉरी जो हमने शिव जी की चर्चा कर दी है, हम चर्चा करेंगे कर्म के ऊपर कि कर्म जो है ये हमारे जीवन में आ, कितना अहम भूमिका इसका है कर्म का। और जो कोई व्यक्ति हम लोग कर्म करते हैं और हम सब जो कार्य करते हैं, हम सब जो क्रिया करते हैं, इसका हमारे जीवन में हमारी इच्छाओं के ऊपर, हमारे ऊपर निर्भर रहने वाले लोगों के ऊपर, हम सबसे जो कनेक्टेड लोग हैं, जो हमसे जुड़े हुए हैं, इनके ऊपर कैसे प्रभाव डालता है, कौन से कर्म हैं जो हमें पुनः वापस मिलते हैं, है ना। आप सबका स्वागत है। आज मैं दोनों आईडीज़ पे लाइव हूँ, दास गदाधर भी और आ, मेरे दिलीप नाम के आईडी पर भी मैं लॉगिन हूँ, इसलिए क्योंकि कई लोगों की इच्छा थी कि मैं वो उसमें शेयर करने के बाद कभी भी दिखता है नहीं दिखता है, तो आज मेरे एक स्टूडेंट ने एक और एक स्टैंड गिफ्ट कर दिया <laughs> तो दोनों कैमरेज को मैंने आधे घंटे से एडजस्ट करके रखा था आप सबके लिए। बहुत बहुत धन्यवाद। आदित्य चैतन्य प्रभु आपका स्वागत है, और इधर भी सची जी, स्नेहा जी और प्रीति जी, आप सबका स्वागत है <laughs> बहुत बहुत धन्यवाद। तो आप पिछले वाले वीडियोस भी देख लीजिएगा क्योंकि मैं श्रृंखला में बता रहा हूँ। और तीन मई के बाद जब Lockdown अगर ख़त्म नहीं हुआ तो मैं आपको इस पूरे Lockdown का एक्चुअल रीज़न, कोरोना के पीछे भी बहुत सारे रीज़न्स हैं, उसका मैं चर्चा ज़रूर करूँगा। तो ये हमारे डेली बेस फेसबुक पे मैं सवा दस से ग्यारह आता हूँ, जो लोग नए हैं उनके लिए। तो ठीक है, ममता जी और सुजीता राय जी, आप सबका स्वागत है। अभी जो भी है मैं आ, कुछ बातें कर लेता हूँ। Hare Krsna धर्म, थैंक यू फॉर गिवन सेवा एंड हाँ हाँ Hare Krsna. लगता है धर्म गोरानी जी यात्रा में आए थे गोवर्धन के, तभी मुलाकात हुई। तो ठीक है, Hare Krsna. तो आज हम चर्चा करेंगे कर्म के ऊपर। तो ये कर्म जो शब्द है, अगर ये आप Bhagavad Gita में, क्योंकि सारे ग्रंथ तो कई बार लोग पढ़े भी नहीं होते हैं, इसलिए हम लोग यहाँ मोस्ट वर्ल्ड्स बिगेस्ट विद्यालय हम लोग यहाँ बनाने जा रहे हैं, लाइब्रेरी, जहाँ पे सभी प्रकार के ग्रंथ हम आपको पाए जाएंगे। तो यहाँ पे हम हमारा जो Bhagavad Gita के ऊपर हम लोग का जो टच है वो उतना नहीं है, लेकिन जितना आप लोग पढ़े होंगे तो कर्म ये शब्द प्राय बहुत बार आया है। लेकिन कई बार कर्म जो है ये हमेशा एक मीनिंग से नहीं आता। आत्मा शब्द भी जो है कई बार आत्मा भगवान को रेफर किया गया है, आत्मा कभी जीव को रेफर किया गया है, कभी आत्मा कंसाइंस को रेफर किया गया है।
वैसे ही ब्रह्म शब्द जो है कभी-कभी आत्मा को रेफर किया गया है, ब्रह्म शब्द कभी-कभी परब्रह्म को रेफर किया गया है, ब्रह्म कभी-कभी भगवान की अनंत शक्तियों को रेफर किया गया है। तो ये जो है इसलिए कौन से वर्स को कहाँ किस शब्द को रेफर किया गया, इसलिए आपको टीचर चाहिए। ये कोई नॉर्मल बुक नहीं जो आप ऐसे नॉवेल या कोई बुक पढ़ ली और आपको समझ में आ गया। No, this not just a story line, this philosophy. तो कर्म जो है, कर्म के अनेक मीनिंग हैं, ठीक है। कर्म के मीनिंग है, कर्म का मतलब है क्रिया, एक मतलब है उसका क्रिया। क्रिया यानी जब आप कोई कार्य करते हो तो उसको कहते हैं क्रिया। दूसरा है कर्म यानी जो आपको रिएक्शन फल स्वरूप मिलता है, जो फल स्वरूप में आपको रिएक्शन मिलता है। जैसे आप अभी जी रहे हैं तो आपको कुछ रिएक्शन मिलता है, उसको बोलते हैं कर्म। तीसरा कर्म का मतलब है विहित कर्म। विहित कर्म यानी जो हम हमारे गुण कर्मों से करते हैं। जैसे कोई ब्राह्मण है तो विद्या बांटना, पढ़ना, यजन याजन, पठन पाठन, ये सब करना उसका कर्तव्य है और ये उसका कर्म है, विहित कर्म है। या कोई क्षत्रिय है तो योद्धा की तरह लड़ना, सबको आ, मदद करना, सबको बचाना, ये सब जो है न्याय देना, ये सब क्षत्रियों का कर्तव्य विहित कर्म है। उसी प्रकार जो जो आपका कॉबलर है, तो मोची है, उसका काम है वो मोची का काम करे। कई बार हम लोग सोचते हैं अरे सब मोची बन जाएंगे तो क्या होगा, सब ब्राह्मण बन जाएंगे तो क्या होगा। तो ऐसा आप चिंता मत करिए। भगवान गीता में कहते हैं चातुर्वर्ण्यम मया सृष्टम गुण कर्म विभागशा तस्य कर्तारमपि माम विद्या कर्तारम अव्ययम। कि आप जो ये जो वर्ण व्यवस्था बनाई गई है, हर व्यक्ति एक जैसा नहीं है, हर एक का गुण जो है वो अलग है। जैसे कोई अपने आप विद्वान होता है, पहले वो क्या होता था, बचपन में बच्चे को लेके जाते थे और एक ग्रंथ रखा होता था, एक जगह तलवार रखी होती थी, एक जगह खाने की वस्तु रखी होती थी, एक जगह पैसा रखा होता था, एक जगह कुल्हाड़ी रखा होता था। वो बच्चा है ना, बचपन से ही उसकी रुचि पिछले जन्म से आती है और वो उसी चीज़ को उठाते है जो उसके गुणों के हिसाब से है। तो ऐसे बहुत आसानी से पहले भी पहचान जाते थे। तो ये कोई बड़ा अचीवमेंट ही नहीं है, ये पहले से भगवान ने ही नेचर में क्रिएट किया है। तो एनीवेज, वर्णाश्रम के ऊपर हम कभी किसी और दिन चर्चा करेंगे, लेकिन अभी ये समझना जरूरी है कि आ, कर्म जो है, जो रिएक्शंस की हम बात कर रहे हैं, तो इसमें एक तो क्रिया हो गया जो मैंने आपको समझाया, एक रिएक्शंस हो गए, एक हो गया विहित कर्म, चौथा हो गया जो आ, कर्म योग है, मतलब भगवान से जुड़ने की जो विधि है उसको भी कर्म कहा गया है। ठीक है, तो ये सब आ, समझने वाली बात है। अनेक अनेक जगह ये कर्म शब्द का प्रयोग किया गया है और कई कई जगह वो आ, कर्म को और एक जगह पुण्य की भी उपमा दी गई है। एक जगह कर्म का शब्द का इस्तेमाल हुआ है लेकिन वो पुण्य के रूप में आ, रखा गया है।
तो आज हम गीता के माध्यम से भगवान कर्म के बारे में, क्योंकि Arjun जो थे वो बहुत टेंशन में आ गए थे और बहुत ही सोचने लग गए थे कि मेरे वजह से मेरे सारे रिश्तेदार मारे जाएंगे और इतने लोगों की हत्या हो जाएगी, तो मुझे जो है मुझ पे सारा पाप आ जाएगा। वो तो ऐसा बोल रहे, इतना बड़ा पिक्चर बना दिया था इन्होंने, Arjun ने। वो बोलते थे कि पहले तो सबकी हत्या मैं करूंगा तो राजा मर जाएंगे, तो उनकी पत्नियां बिना पति के हो जाएंगी, तो वो लोग गलत एसोसिएशन करेंगे तो उनके बच्चे जो होंगे वो वर्ण संकर होंगे, वर्ण संकर होंगे तो पिंडदान नहीं करेंगे, पिंडदान नहीं करेंगे तो पितर नाराज होंगे, ये भी नरक में जाएंगे और इन दोनों को नरक में भेजने के कारण मुझे भी नरक हो जाएगा। <laughs> इतना बड़ा स्टोरी बोल के वो बोलते हैं Arjun मैं युद्ध नहीं करूँगा। तो कर्म का सही सिद्धांत का ज्ञान Arjun ने नहीं दिखाया, इसलिए भगवान ने पूरे अच्छे से तीसरे अध्याय में पूरा कर्मयोग बताया। लेकिन आज हम सिर्फ तीसरे अध्याय नहीं, तो तीसरा अध्याय पूरा गीता, भागवत और अन्य वैदिक ग्रंथों के माध्यम से इस कर्म के सिद्धांत को कुछ टुकड़ों में समझने का प्रयास करेंगे। आज जो मैंने आपको समझाया वो फर्स्ट पार्ट है, इसलिए मेरे टाइटल को आप देखिएगा, उसमें लिखा है Karma पार्ट वन। ठीक है, जो कर्म का अध्याय है उसका प्रथम पार्ट आपको मैं दे रहा हूँ। हो सकता है कल हम वापस Karma पार्ट टू करके इसको समाप्त करें। तो भगवान गीता में कहते हैं, कर्मणो ही अपि बोद्धव्यम बोद्धव्यम च विकर्मणः अकर्मणश्च बोद्धव्यम गहना कर्मणो गतिः। व्यक्ति जो है वो अगर कर्म करता है, अब यहाँ जो कर्म है वो पुण्य की बात हो रही है, ठीक है, यहाँ जो कर्म लिखा है वो पुण्य की बात हो रही है। तो अगर आप पुण्य करते हैं, अगर आप पुण्य करते हैं तो आपको पुण्य का फल मिलेगा। आपने जो भी अच्छा काम किया है तो आपने जितना सुख दूसरे को दिया है उतना सुख आपको रिटर्न में मिलेगा। अच्छा, जिसको दिया है उसी से मिलेगा, जैसे दिया है वैसे मिलेगा। फॉर एग्जाम्पल, जैसे दिया मतलब आपने थप्पड़ मारा तो थप्पड़ मारने की जरूरत नहीं है। अगर आपने प्रत्यक्ष दिया है तो वो आपको प्रत्यक्ष देगा, आपने अप्रत्यक्ष दिया है तो वो आपको अप्रत्यक्ष देगा। <laughs> लगता है कोरोना वायरस कोई जीवात्मा था जिसको सारी दुनिया वालों ने बहुत परेशान किया था, ये अब अप्रत्यक्ष रूप से तकलीफ दे रहा है। तो ये आ, कर्म जो है इसका कोटा होता है, ये सुख और दुख का कोटा आपका लिखित होता है। तो भगवान कह रहे हैं अगर आप पुण्य करते हो, कर्मणो ही अपि बोद्धव्यम Arjun, अगर कोई कर्म करता है, अच्छा कर्म करता है, पुण्य करता है, तो उस व्यक्ति को पुण्य मिलता है। अकर्मणो कर्मणो ही भी बहुत तकलीफ देता है, तो ऐसे व्यक्ति को क्या मिलेगा? उस पाप का ही फल पुनः मिलेगा। मतलब जितना दुख उसने सामने वाले को दिया है, कष्ट दिया है, उतना ही कष्ट जो है आपको रिटर्न में मिलेगा। अच्छा, आप कहेंगे प्रभु तो मैंने अगर सौ रुपये का अच्छा किया है और पचास का बुरा किया है तो कोई मुझे पचास अच्छा मिलेगा और बाकी नल हो जाएगा? नहीं, वो सौ का सौ मिलेगा और ये पचास का पचास मिलेगा, क्योंकि इसमें अलग लोग इन्वॉल्व है, इसमें अलग लोग इन्वॉल्व है। अगर ये सेम लोग भी इन्वॉल्व है तो फिर भी वो अलग आपको अलग से, दोनों भी अलग से ही मिलेंगे।
और वो कहते हैं अकर्मणश्च बोद्धव्यम। तीसरा भी कर्म है अकर्म। अकर्म यानी जब आप अपनी चेतना को भगवान की सेवा की ओर से लगाते हैं, उस टाइम में होने वाले अच्छे बुरे कार्य आपको उसके बदले में कुछ रिएक्शन नहीं मिलता, इसको बोलते हैं अकर्म। अकर्म का अब आप एग्जाम्पल समझिए, जैसे मैं यहाँ बैठा हूँ और मेरे नीचे समझो अभी कोई चींटी हो गई हो, अगर मर गई, लेकिन अगर मैं भगवान की सेवा के लिए कर रहा हूँ तो उसका पाप नहीं लगेगा। लेकिन मैं अगर स्वार्थ के लिए जी रहा हूँ, अपने लिए जी रहा हूँ, तो हर उठाए हुए कदम का जो सुख दुख का गणित है वो हमें चिपक चिपक के लगते रहता है। जैसे आप कीचड़ में पत्थर मारेंगे तो आपके ऊपर उड़ेगा, वैसे ही आप कोई भी चीज़ कर्म को हाथ लगाइए। मैंने कल आपको बताया ये द्वंद्व होता है। कल हमने देखा कैसे माया देवी की ये शक्ति कितनी प्रभावशाली है। ये आप इसको टच करिएगा मक्खी की तरह तो वो स्पाइडर का वेब आपको चिपक जाएगा और आपको फंसा देगा। ये कर्म की श्रृंखला, उसकी बहुत बड़ी ताकत है माया देवी की। तो इसको बोलते हैं कर्म। अब होता क्या है, अकर्म हो गया, अकर्म से आपको कुछ नहीं मिलेगा, लेकिन आपको भक्ति मिलेगी, भगवान के प्रति आपकी रति बढ़ती जाएगी। अब सवाल है कि पाप क्या है, पुण्य क्या है? क्योंकि मैंने आपको बोल दिया कि आप पुण्य करेंगे तो आपको पुण्य का फल मिलेगा, आप पाप करेंगे तो आपको पाप का फल मिलेगा। तो अब सवाल है ये भैया पाप और पुण्य है क्या? क्योंकि कोई कहेगा कि मैं, मैं तो गोमांस खाता हूँ तो मैं तो, मैं तो खाता हूँ तो मेरे लिए, मैं तो दूसरों को बांटता हूँ तो मैं पुण्य कर रहा हूँ। <laughs> कोई कहता है फिर तो मैं मनुष्य को मारने में रुचि रखता हूँ तो मैं मनुष्य को मार दूंगा। कोई कहता है हाँ मुझे आ, मतलब क्या कहते हैं, भूखा रहने में पुण्य लगता है। तो हर कोई अपनी डेफिनेशन बना सकता है, लेकिन पुण्य और पाप की डेफिनेशन हम मनुष्य को बनाने की ज़रूरत नहीं है। वो ऑलरेडी इस क्रिएशन में डिफाइंड है, हमें उसको स्वीकार करके उसके ऊपर चलने का प्रयास करना चाहिए। अब मैं आपको उदाहरण देता हूँ। जैसे जब भी इसको बोलते हैं क्षेत्र, तेरहवें अध्याय का ज्ञान है, लेकिन तेरहवां अध्याय में पूरा आपको अभी ऑनलाइन तो नहीं पढ़ा पाऊंगा इमीडिएटली, और ये बहुत ही उसके लिए मुझे बोर्ड वगैरह लगेगा। तो जो आ, क्या कहते हैं उसको, एनीवेज, तो करो जो क्षेत्र का जो ज्ञान है, तो क्षेत्र ज्ञान में आप जब आ, किसी और के क्षेत्र में प्रवेश करते हैं, उदाहरण के लिए ये शरीर हमारा क्षेत्र है, तो अगर कोई आके मेरे इस हाथ को तोड़ने का प्रयास करे या कुछ करने का प्रयास करे जो मुझे अच्छा प्रसन्न नहीं करता, तो मुझे प्रसन्न नहीं करने के कारण जितना दुख मुझे उसने कष्ट दिया है ये करके, उतना कष्ट उसे रिटर्न में कभी ना कभी मेरी तरफ से प्रत्यक्ष रूप में मिलेगा, इस जन्म में या अगले जन्म में या किसी और जन्म में। आज के बाद वो कभी भी वो स्टॉक उसको मिल सकता है।
ठीक है, ये समझिए। अब अगर वो आके मुझे हाथ लगा के सुख दे सकता है, सुख दे दे, तो अब जो सुख दे दे तो वो भी उसे रिटर्न में मिलेगा। अच्छा, आपको पहले बता दूं, सुख और दुख ये परसेप्शन का पार्ट है, इसलिए आप किसको किसके साथ क्या कर रहे हैं वो भी एक क्वेश्चन है। उसको सुख हुआ कि दुख हुआ उसके ऊपर है। जैसे अभी कोई लड़का के ऐसा हाथ लगाए तो हम उसको लिए हटाओ, और कोई लड़की आके हाथ लगाए तो बोले ओ सो नाइस, इसको भी लगाइए। <laughs> तो, तो उस व्यक्ति को क्या मिला उसके ऊपर निर्भर है। लेकिन ये जो रिएक्शन है, जैसे आपने किसी को कुआं खोद के दे दिया, किसी को खेती करने में मदद कर दिया, किसी को आपने पैसा दे दिया, किसी को नौकरी दे दी, उससे क्या होगा? आपने कर दिया पुण्य, क्योंकि आपने उसके कोटा में शारीरिक, मानसिक, आर्थिक जो उसका क्षेत्र है उसमें आपने वृद्धि प्रवेश करके उसको खुशी दिया। और जब आप किसी की क्षेत्र में अंदर घुस के दुख देते हैं, कभी-कभी हम लोग ना बोलते कुछ कुछ करते कुछ नहीं, लेकिन बोल के ताना मार के सार्कास्टिक रूप से हम अपमान कर देते हैं। तो जब अपमान कर देते हैं तो हमें समझना चाहिए कि उस समय हमें दुख होता है, ठीक है। तो उस सामने वाले को जो दुख हो गया है, तो जैसे किसी शादी में आप जाइए तो शादी में क्या होता है कि सारे लोग रहते हैं, इतना पैसा खर्चा किया रहता है, लेकिन उसमें एक कोई तो आंटी आके बोली है ये क्या शादी हुआ, ऐसा कुछ ताना मार के जाएगी, किया कुछ नहीं, लेकिन अंदर में दुख, मानसिक दुख पहुंचा दिया। तो क्योंकि उस व्यक्ति ने मानसिक दुख दिया है तो उस व्यक्ति को उसी व्यक्ति से मानसिक दुख मिलेगा। अगर उसे प्रत्यक्ष दिया है तो प्रत्यक्ष मिलेगा, अप्रत्यक्ष दिया है तो अप्रत्यक्ष मिलेगा, है ना। एक बार एक आ, आ, इसको कहते हैं पाप और पुण्य, समझिए। अच्छा, ये चीज़ मैं बताना आपको पहले भी बताया हूँ, लेकिन अभी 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 अच्छे से समझेगा। पाप और पुण्य जो है दो पहलू हैं। कल भी कोई बोल रहा था प्रभु जी पुण्य का उदाहरण दिया, मैंने पुण्य का उदाहरण दिया था कल भी। तो आप जब कोई भी कार्य करते हैं, जैसे किसी के दांत में दर्द है और वो आता है, और मैं डॉक्टर नहीं हूँ, लेकिन मुझे एक दवाई मालूम है जिस वक्त दांत दर्द ठीक हो सकता है, और मैंने उसे दवाई बता दी, ये जड़ी बूटी खाओ आपका दांत ठीक हो जाएगा, तो दांत का दर्द ठीक हो गया, तो मैंने पुण्य किया कि पाप? कमेंट में लिखिए। <laughs> उसे पता चलेगा कि लाइव असली में कितने लोग हैं। पर एनीवेज, तो पुण्य जो है वो आपने एक तरह से पुण्य किया, लेकिन अपने आप आपके हाथ से एक पाप हो गया। प्रत्यक्ष रूप में पुण्य किया लेकिन अप्रत्यक्ष रूप में पाप हो गया। क्या पाप हो गया? तो जिस डॉक्टर के, उस एरिया के डॉक्टर के पास ये जाने वाला था, अगर आप नहीं मिलते, उसकी कमाई पे आपने लात मार दिया। तो अप्रत्यक्ष रूप से उसको पता नहीं है कि आपकी वजह से हुआ है, लेकिन अप्रत्यक्ष रूप से उसके पास पाप हो गया, है ना। तो अपने आप ये पुण्य और पाप बन जाते हैं। अच्छा, ये कर्म इतना सटीक है। तो इसमें एक बार एक एक बनिया था जो दुकान चलाता था, वो अपनी पत्नी को पूछता था कि ये क्या है, तुम रोज़ पूजा करती हो और रोज़ जो है भगवान को भोग लगाती हो, मेरा कमाया हुआ पैसा तुम भगवान को दे देती हो, तो ऐसा करो, अगर तुम्हारा भगवान, अगर ये कर्म वर्म सच है, अगर सच में तुम्हारे भगवान हैं, तो मुझे सिद्ध करके दिखा दो। तो ये बोली नहीं नहीं, आप ये आप क्यों चिंता कर रहे हैं, मैं भगवान पे विश्वास करती हूँ, आप क्यों टेंशन ले रहे हैं। तो उन्होंने बोला नहीं नहीं नहीं, मैं रोज़ का तेरा नखरा देख रहा हूँ, तू रोज़ भोग लगाती है, फूल चढ़ाती है, पैसा चढ़ाती है, हाँ ये भगवान है ही नहीं। तो बोले ठीक है, अगर भगवान है तो रोज़ मैं यहाँ खाना खाता हूँ, तो इसका मतलब रोज़ तू मुझे जो खाना खिलाती है दुकान में जाने से पहले, तो आज भी मेरा खाना होना चाहिए। तो आज मैं दिन भर दुकान नहीं जाऊँगा और उसके बाद मैं जो है दुकान में, सबने रिप्लाई में पुण्य वगैरह लिखा है, तो दुकान में मैं जाऊंगा, दु-, दुकान नहीं जाते हुए, मैं तेरा खाना नहीं खाते हुए मैं जंगल की ओर चले जाता हूँ एक दिन, और मेरे को देखना है कि तेरे प्रभु अगर हैं तो मेरे को एक खाना खिला के दिखा देंगे, क्योंकि मैं तो रोज़ खाता हूँ, तो इसका मतलब कोटा में आज भी होना चाहिए। वो पे जाके एक पेड़ पे चढ़ गया। अब बेचारी भोली, उसने सारे जो, अ, खाना है वो एक प्लेट में भर के, सारे पकौड़े वकौड़े खाना वाना प्लेट में भर के रख दिया, और भर रख के वो पेड़ के नीचे जाके रख दिया। बोले स्वामी जी जब आपको लगे तो उतर के खा लीजिएगा, ऐसे भूखे मत रहिए, आप मेरे पतिदेव हैं, आप भूखे रहेंगे तब तक मैं भी कैसे खाऊंगी। ये बोला कुछ भी हो जाए मैं तो नीचे नहीं उतरने वाला, न मैं तुमको तुम्हारी बात में आने वाला हूँ। ये ऊपर चढ़ गया, एकदम पेड़ के नोक पे, एंड पॉइंट पे जाके चढ़ गया। अब एंड पॉइंट पे जाके चढ़ गया और उन्होंने क्या किया, एंड पॉइंट पे जब जाके चढ़ दिया तो अब खाना नहीं खाया, दोपहर का समय हो गया, सुबह से दोपहर हो गया, ये भैया नीचे नहीं उतरे। बोले उतरेंगे ही नहीं। उतने में उस गांव के कुछ चोर थे जिन्होंने बहुत सारा सोना चुराया था, वो नीचे बैठ के उस पेड़ के वो बांट रहे थे कि तुम ये रख लो, तुम कंगन रख लो, तुम इयरिंग रख लो, और एक दूसरे बांट रहे थे। उतने में एक का काम था कि उसका खाना चुरा के लाना उसका काम था, लेकिन वो उसे मिला नहीं, संभव वो चोरी नहीं कर पाए। तो उसको बॉस ने बहुत डांटा, बोले मूर्ख, अब हम क्या खाएंगे जंगल में। उतने में हलवा पकौड़ा इन लोगों का खुशबू से आने लगा कहीं से। बोले बॉस इस पेड़ के नीचे तो पूरा प्लेट रखा हुआ है, तो देखो भगवान कितने दयालु है, हम चोरों का भी ख्याल रखते हैं। तो वो बॉस बोला मूर्ख, आज तक कोई ऐसा खाना रखा था? ये जरूर कोई व्यक्ति है जिसने ये खाना रखा है और तू हमें खिला के मार के हमारा सोना लूटना चाहता है, ढूंढो उसे। तो देखा तो पेड़ के ऊपर ये बंदा <laughs> बैठा हुआ है। वो पेड़ हिलाया, उसे नीचे गिराया, दो थापड़ मारा, फाट फाट लगाया उसको, बोला नीचे उतरो, और बोले इसका तुम ये बोले ये जो खाना है ये तुम खाओ। वो बोलते नहीं नहीं नहीं, हम खाना नहीं खाएंगे, बाकी जो करना है बोलो। बोलते देखा मैंने बोला था ना इसने जहर मिला के रखा होगा, क्योंकि जहर मिलाएंगे हम खाएंगे और मर जाएंगे। और उसको इतना मार मारा जब तक तू खाएगा नहीं तुझे मार देंगे। अंत में वो डर के मारे जो बनिया है वो बैठ के खा लिया और खाली प्लेट लेके पत्नी को दे दिया। पत्नी बोली, बोले नहीं हम विश्वास करते हैं तुम्हारे प्रभु हैं, ये कर्म जो है ये सही है। हाँ, एक बार एक राजा था, ये राजा तो ये राजा अपने मंत्री के साथ शिकार करने जाता था। तो जब शिकार करने जाता था तो एक दिन क्या हुआ, वो बाघ और इसमें कुछ लड़ाई हो गया और उसका ये जो अंगूठा है ये कट गया।
खा लिया बाघ ने और वो बच के तो आ गया। बच के आ गया तो उसको बहुत गुस्सा था, क्योंकि राजा था तो उसको ईगो बहुत हाई था। और मंत्री को बोला, मंत्री बताओ क्यों मेरे साथ भगवान ने ऐसा किया। कई बार कुछ भी होता है ना तो लोग भगवान पे थोप देते हैं, ये किया वो भगवान ने किया, वो किया वो भगवान ने किया, अपने पे कुछ नहीं लेते। तो उन्होंने उंगली खा लिया, क्यों मेरे साथ भगवान ने ऐसा किया। तो मंत्री तो मंत्री थे, विद्वान थे, उन्होंने कहा प्रभु ये जो भी किया है भगवान सबके भले का ही करते हैं। अच्छा तो मेरा उंगली कटना भला हुआ और तुम तुम्हारा नहीं कटा तो अच्छा, ऐसे तो ऐसे करो, सैनिकों को बोला सैनिक इसे कोठरी में डाल दो, इसे अच्छा बुरा हमें सिखा रहा है ये, इसको अंदर डाल दो। तो काल कोठरी में डाल दिया गया मंत्री को। अब राजा जो है कुछ दिन बाद ठीक हुआ, वापिस शिकार करने निकला। शिकार करने निकला तो इस बार वो ऐसे एरिया में फंस गया जंगल के जहाँ पे कैनिबल्स रहते थे, माइंड मतलब वो जो मनुष्यों को लेके खाते थे, ठीक है, मनुष्यों को लेके खा जाते थे। तो खाते थे कब, तो पहले बलि देते थे अपनी, उनकी एक देवी मानी हुई देवी थी उसको बलि देते थे, नर बलि देते थे। <laughs> और उनका रोल था कि जो महीने में उस अमावस्या के दिन सुबह पहली बार दिखेगा उसको लेके अमावस्या में बलि देना है। तो इसे ले गए, राजा को पकड़ लिया, क्योंकि राजा ही पहले जंगल में दिखा। उसको कैसे तैसे जंगली लोगों ने पूरा जाल बिछा के पकड़ लिया राजा को और लेके गए और, और उसको वहाँ पे कपड़ा वपड़ा उतार दिया, नहलाया और फिर उसके ऊपर सिंदूर इंदूर लगा के बलि जोर से देने वाली। ये बोला अरे भैया मेरा राज ले लो, मुझे भिखारी बना दो, पर प्राण तो छोड़ दो। बोला ना ना ना, हमारा रूल है, चाहे वो राजा हो या रंक हो, मारेंगे तो हम ज़रूर। वो उसने लिया और खट करके जो है तो काटने ही वाला था, इतने तक उनका गुरुजी बोला रुको। बोले क्या हुआ? बोले अरे ये तो बलि देने लायक है ही नहीं, इसका एक अंगूठा नहीं है। हाँ, राजा बोला अच्छा हुआ, मैं सोच रहा था कि ये अंगूठा श्राप है, नहीं तो भला निकला, इसकी वजह से मेरा प्राण बच गया। वो गया भागते भागते, वो बोला मंत्री को निकालो। मंत्री को बोला अरे तुमने सौ टका सही बात बोला कि भगवान ने जो किया अच्छा किया। बोलते हैं ना, जो हुआ अच्छा हुआ, जो हो रहा है अच्छा ही हो रहा है, जो होगा वो अच्छा ही होगा। तो उंगली काटा तो बोले वो, वो बोले उसको लेके आओ। मंत्री को बोला यार मेरा तो भगवान ने अच्छा किया, लेकिन तुम्हें दस दिन कोठरी में डाल दिया तो तुम्हारा कैसे अच्छा हुआ? तो बोले राजा अगर मैं कोठरी में नहीं होता तो आपके साथ शिकार में जाता और मेरे दसों उंगलियां हैं <laughs> तो मेरा तो कट जाता सर, तो मेरा भी अच्छा ही हुआ, दस दिन कोठरी वो अच्छा है। तो कई बार हम नहीं जानते, हमको लगता है हम लोग Lockdown में गाली देते हैं कि क्या है ये ऐसे हो गया, सरकार नहीं समझती, मोदी पागल है, ट्रंप पागल है, ये आपको लगता है। लेकिन हो सकता है कोरोना का इतना इफेक्ट हो ना हो, लेकिन बाहर आप जाएंगे तो कोरोना के नाम पे आपको अंदर तो डाल ही देंगे, समझ रहे हैं। और बाहर बहुत बड़े युद्ध की तैयारी चल रही है, ठीक है। ये मैं कभी तीन तारीख के बाद इसके ऊपर आप से चर्चा करूंगा, नहीं तो तीन तारीख से पहले कहीं मुझे ही उठा के ना ले जाएं <laughs> इसलिए तीन तारीख से पहले तो इसका ज्ञान नहीं दूंगा आपको। पॉलिटिकल, स्पिरिचुअल, इकोनॉमिकल सारे ज्ञान आपको बांटूंगा, ज़रूर बांटूंगा तीन तारीख के बाद। तो इस प्रकार इन्होंने इससे पता चलता है कि जो भगवान करते अच्छा करते हैं। और एक उदाहरण सुन लीजिए। एक बार क्या हुआ था, एक वो था व्यक्ति था जो बोट राइडिंग करता था और बोट राइडिंग करके बड़ा ही उसको खुद खुद वो थी कि मेरे को समुद्र में सर्फिंग करते रहना है। गलती से वो क्या हुआ, वो फंस गया एक आइलैंड में, एक एक द्वीप पे वो फंस गया। और जब वो उस द्वीप में फंस गया, आइलैंड में फंस गया, तो वहाँ पे उसका मोटर का जो डीजल था वो भी खत्म हो गया। अब वो ना जा सकता है ना कुछ कर सकता है, हाथ दिखा रहा है, कोई आवाज़ नहीं सुन पा रहा है। फिर वो कैसे तैसे बोला अब जब यहाँ रहना ही है तो उसने जंगल को काट के अपना छोटा कुटीर बनाया और कुटीर बना के उसके अंदर रहने लगा। जो केला फल जो भी उसको मिलता था वो खा के जीने लगा। फिर जीने लगा तो एक दिन वो कुछ फल लाने गया, तब तक देखा तो उसके कुटीर में आग लग गया है। अब जब आग लग गया है तो बहुत मतलब गुस्सा हो गया कि आग लग गया है तो मतलब क्या है भगवान, एक तो मेरे साथ इतना बड़ा अन्याय किया, वहाँ था अच्छे से ज़मीन पे, तुमने आइलैंड में अटका दिया, अब आइलैंड में भी एक कुटीर बनाया उसको भी तुमने आग लगा दिया, भगवान के ऊपर ब्लेम। वो आदमी है ना, वो ब्लेम सब भगवान पे लगा देता है। लेकिन वो आग देख के हेलीकॉप्टर जा रहा था, उनको लगा यहाँ आग लगा है मतलब जरूर कुछ होगा, तो वो लोग नीचे लैंड किए, देखा तो ये आदमी चिल्ला रहा था। तो इतना खुश हुआ वो कि अरे भैया मेरे को लेने हेलीकॉप्टर तो आया आग की वजह से, वो गया बच गया, वापस अपने ज़मीन में चला गया। तो हम हमको कभी भी ये नहीं सोचना चाहिए कि मेरे साथ जो हुआ है या मेरे साथ जो हो रहा है ये बुरा हो रहा है। संदेश दादा वेलकम, है ना, मेरे फ्रेंड्स भी हैं। तो हमारे साथ जो हो रहा है ये बुरा हो रहा है ये कभी नहीं सोचना चाहिए। हमारे साथ जो हो रहा है ये ज़रूर हमारे साथ कुछ अच्छा ही हो रहा है, ठीक है। ये ऐसे होता है, मेरे पास भी कई बार ऐसे होता है, कुछ सिचुएशन ऐसे आए थे जहाँ पे ऐसा लगा कि क्यों ऐसे हुआ, लेकिन बाद में देखा तो इतना अच्छा लगा कि अरे अच्छा हुआ वो हुआ, नहीं तो मैं मैं कुछ और ही हो जाता। हाँ, आप जैसे वो देखते हैं, क्या बोलते हैं उसको, साड़ी होता है ना, साड़ी, जैसे ये कुर्ता है तो साड़ी होता है महिलाओं का, तो महाराष्ट्र के साड़ियों में प्राय प्राय मिलेगा, या आपको कई बार जो रिच क्लास साड़ी पहनते हैं उसमें आपको दिखेगा, उसमें जरी डिजाइनिंग होता है, जरी बाहर से ना सोने की जरी लगाते हैं जिसमें थोड़ा अच्छा दिखता है। उस जरी बाहर से सुंदर दिखता है लेकिन अंदर से पूरा गुत्था गुत्था होता है। वैसे ही हमारा जीवन है, हम अंदर से देखते हैं तो गुत्था दिखता है, लेकिन ऊपर में भगवान जरी का डिजाइन बना रहे हैं, हमारे जीवन को सजा रहे हैं। जब मूर्तिकार ठाक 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 मारते रहता है, आवाज होता है, पत्थर को टुकड़े हो जाते हैं, लेकिन अंत में उसका आकार वर्शिपेबल हो जाता है। वैसे भगवान हमारे जीवन में जो है ऐसे ऐसे जीवन में परिस्थितियां लाते हैं कि हमारी चेतना और शुद्ध होते जाती है, हमारी इच्छाएं क्या करें उसको आध्यात्मिक होने जा हो, होते रहती हैं और हम लोग अपने आप को बदलते रहते हैं। आप देखिए, हम लोग जब छोटे थे तो हमारा स्वभाव अलग था, जब हम थोड़े बड़े हो गए तो हमें अंडरस्टैंडिंग आती, आदमी ग्रेविटी बढ़ जाती है, फिर थोड़ा बढ़ जाता है तो उसे समझ में आता है कि हाँ जीवन का लक्ष्य कुछ और है। हाँ, तो धीरे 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 भगवान जो है हमें ढांचा हमारा ढाल रहे हैं, तो हमको उस फ्लो में रहना चाहिए।
तो अब आपको ये पॉइंट तो समझ गया कि पुण्य क्या है, पाप क्या है, भक्ति क्या है, कर्म क्या है, अकर्म क्या है, विकर्म क्या है। और भगवान उस श्लोक के अंत में कहते हैं, Arjun गहना कर्मणो गति, ये कर्म की गति का ज्ञान बहुत ही गहन है। It is very deep subject matter. क्यों सब्जेक्ट मैटर डीप है मैं आपको बता रहा हूं। अब आप कहिएगा प्रभु जी मैंने उसको मारा तो इसको प्रत्यक्ष में सुख दिया, इसको अप्रत्यक्ष में दुख दिया, और इसको फिर ये अप्रत्यक्ष में बाद में दुख देगा। अब जैसे आपको मच्छर काट रहा है, मैं आपको लेक्चर दे रहा हूँ तो हो सकता है यहाँ वहाँ कोई मच्छर काट रहा है, तो ये इनको मैं देख के मार भी नहीं सकता है, कुछ कर भी नहीं सकता, क्योंकि मैं आपके पास देख रहा हूँ। तो ये अप्रत्यक्ष रूप में अपना मजा ले रहे हैं, <laughs> ये अपना पिछले जन्म का मेरा हिस्सा काट के ले जा रहे हैं। तो ये आप कुछ कर नहीं सकते, वो उसको बोलते हैं इंग्लिश में इनएविटेबल, मतलब आप चाहते हुए भी आप कुछ नहीं कर सकते। जैसे अभी Lockdown है, पुलिस आपको डंडा मार रही है, आप कितने बड़े जामीनदार हैं, कितने बड़े सरपंच हैं, कितने बड़े एमएलए हैं। अभी बीच में एक वीडियो आया था कि एक बहुत बड़ा आदमी है, बहुत बड़े रिच कार को, बहुत महंगा कार लेके घूम रहा है रास्ते पे। पुलिस एक सिंपल हवलदार जिसको दस हज़ार की नौकरी होगी, वो खाली नीचे उतारा, उठक बैठक करके डाएं डाएं डंडे <laughs> मारा, वो भी अपना बदला पूरा कर लिया। तो समय परिस्थितियां ऐसी हो जाएंगी कि आपके साथ जो आपका रिएक्शन मिलना है वो मिलेगा, ठीक है। तो इसको बोलते हैं गहना कर्मणो गति, कि आप एक ही टाइम में बहुत सारी चीज़ों को टच कर लेते हैं, उनका रिएक्शन आता है, उस वो रिएक्शन आप एक्शन करते हो तो वो आगे पीछे आगे पीछे आप एक जाल में फंस जाते हैं। जो मैंने कल आपको समझाया था कि एक नेटवर्क है, द नेटवर्क ऑफ इल्यूजन, एक भ्रम का नेटवर्क है। हाँ, ये संसार एक भ्रम का नेटवर्क इसलिए माना गया है कि जब जैसे आप कोई टीवी देखते हैं, आप ये टीवी देखते हैं या आप कोई थिएटर में जाते हैं और मूवी देखते हैं, तो जैसा या कोई हीरो लात मारता है तो आपका यहाँ आपका यहाँ पाँव कभी बहुत आप उसमें अगर इन्वॉल्व हो गए तो यहाँ से आपका पाँव भी <laughs> आगे वाले सीट को आप पीटते हैं। तो ये आ, क्या कहते हैं उसको, अपने आप होने वाला कार्य है, क्योंकि आप आइडेंटिफाई कर लेते हैं। तो अब उस पर्दे वाले कैरेक्टर को जो वहाँ है भी नहीं, उस पर्दे में उसका प्रोजेक्शन है, उसको जब आप स्वीकार कर लेते हैं तो आपको भी वो आ, वो हो जाता है, आपके ऊपर इफेक्ट हो जाता है। तो वैसे हमारे शरीर भी एक प्रोजेक्शन है इस माया के इल्यूजन में। तो हमें इसका कर्म ऐसे करना चाहिए कि कर्म और विकर्म से हटके धीरे धीरे अकर्म करना चाहिए। यानी आप जो कर रहे हैं आपको कुछ अलग नहीं करना है। ऐसा नहीं कि मेरे तरह बाल काट के और ये पहन के आना है, नहीं, आप जहां हैं, जैसे भी हैं, जिधर भी हैं, आप कार्य करते वक्त देखिए कि मैं ये कार्य जो कर रहा हूँ, क्या भगवान मेरे गुरु और शास्त्र के अनुमति से मैं ये कर रहा हूँ, तो आप बच जाइएगा। अन्यथा आप बहुत बड़े कंपनियों के मालिक बन जाइएगा, बहुत बड़े जमींदार, ज़मीन के ज़मींदार बन जाइएगा, बहुत ज़्यादा तो प्रधानमंत्री बन जाइएगा, लेकिन आप कर्म से नहीं बच सकते। तो इसलिए भगवान गीता में कहते हैं, यज्ञार्थात् कर्मणोन्यत्र लोकोयम कर्म बंधन तदर्थम कर्म कौन्तेय मुक्त संग समाचरः।
वो कह रहे हैं कि यज्ञ, यज्ञ यानी यज्ञो वै पुरुषः, विष्णु, विष्णु को यज्ञ माना गया है, यज्ञ पुरुष। यज्ञार्थात् कर्मणोन्यत्र, कि यज्ञ के लिए किया हुआ कर्म वही आपको फल देगा। अन्यर्थ, अन्यत्र आप कुछ भी करेंगे तो केवल आपको बंधनात्, वो आपको बंधन में फंसते जाएगा। आपने वो बचपन में देखा, वो कैसेट होता था, एक साइड ए और बी होता था, तो ए से बी में गाना जाता था, तो ये फिर ये बड़ा हो जाता, ये छोटा हो जाता था, फिर हम लोग कैसेट उल्टा कर देते थे, फिर वो ऐसा जाता है। तो अभी क्या किया है हमने, बहुत सारा कर्म लेके हमारा रीलिंग बढ़ा दी है। अब भगवान के लिए कार्य करके सारा कर्म भागाओ। <laughs> कर्म से अगर बचना है तो ब्रह्मा जी बहुत सिंपल उपाय बताते हैं। वो कहते हैं कर्माणि निर्दहति किंतु च भक्ति भाजाम, कि अगर आप भक्ति करते हैं भगवान की तो अपने आप आपकी जो कर्म है सब कट जाते हैं। इसलिए प्रायः भारतवर्ष में संस्कार रूप में भी बचपन से ही लोगों को गणपति के मंदिर में सुख करता दुख हरता वार्ता विघ्नाची नुर्वी पूर्वी प्रेम कृपा जयाची, ऐसे आरती करके उस बच्चे को संस्कार दिया जाता था कि गणेश जी हैं, इनको प्रणाम करो, ये शक्ति देते हैं, बल देते हैं, विद्या देते हैं, सरस्वती जी हैं ज्ञान देती हैं, लक्ष्मी जी हैं पैसा देते हैं, कुछ भी करो आध्यात्मिक एंगल से जीवन जियो। हाँ, तो ये बहुत बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट है कि हमको हमारे बच्चों को संस्कार देना चाहिए, हमारे आने वाले पीढ़ी को संस्कार देना चाहिए। अभी तो आने वाली पीढ़ी आपके घर पे ही बैठ दिखाने से अच्छा है बैठ के गीता खोलिए, आप भी पढ़िए, उसको भी पढ़ाइए, ठीक है। जितना आता है, या आपको आधा आना चाहिए, नहीं, जितना आ रहा है उतना पढ़ाइए, डोंट बी हेजिटेंट, ठीक है। और नहीं हो रहा तो जो मैंने भी लेक्चर में बोला वही जाके थोड़ा बता दिया, हो सकता है वो अच्छा कर्म करने लगे। तो ये हो गया कर्म, ठीक है, मैंने आपको एक्शन के बारे में बताया। अब, अब इसका सेकंड, कर्म के अलग अलग फीचर्स हैं, ठीक है। मैं एक, एक फीचर आपको बता दिया कि कर्म पुण्य क्या होता है, पाप क्या होता है और ये क्या होता है। तो जो बहुत पुण्य करते हैं, ठीक है, कॉस्मोलॉजी के ऊपर मैं एक और लेक्चर दूंगा कभी, ब्रह्मांड कैसे है, कहाँ से आता है, कैसे बनता है, ऊपर क्या है, नीचे क्या है, कौन कहाँ रहता है, ये किसी और दिन बताऊंगा, उसको समय लगेगा और हो सकता है ऑनलाइन ऐसे ऐसे समझने मुश्किल होगा, वो रिकॉर्ड करके आपको डायग्राम बना के दिखाना पड़ेगा। तो जो बहुत पुण्य कर लेते हैं, तो ये जो हमारा भूलोक है ना, जहां हम अभी रह रहे हैं, सो फोर्टीन प्लानिटरी सिस्टम्स हैं, उसमें से हम जहां रह रहे हैं वो भूलोक है, उसमें अर्थ एक भूखंड मात्र है, it is just a tinge, एक छोटा कण है। अब उस भूलोक का नियम है कि 50% हैप्पीनेस एंड 50% दुख हमारे भूलोक में लिखा है। इसलिए कोई भी इस दुनिया में नहीं कह सकता हम मनुष्यों में कि हम पूरे दुखी हैं या पूरे सुखी हैं। आपको सुख भी मिलेगा तो आपको दुख भी मिलेगा, वो बाय डिफॉल्ट आपके पास आना है। तो इन्होंने क्या है, जो बहुत पुण्य करते हैं उनको ऊपर लेके जाया जाता है स्वर्ग की तरफ, और जो बहुत बहुत ज़्यादा पाप कर लेते हैं और वो वहाँ उसका रिएक्शन यहाँ नहीं दे सकते भूलोक में, तो उन्हें नीचे लेके उनको नरक में एक्स्ट्रा पनिशमेंट दे के फिर उनका ऊपर बुलाते हैं, है ना। और तो ये हो गया karma. तो ये समझिए, पुण्य करेंगे तो स्वर्ग जाएंगे, पाप करेंगे तो नरक जाएंगे, और बीच वाले रहेंगे तो वापस मनुष्य उन्हें मिल जाएगा। और अगर हम भक्ति करते हैं तो हम इधर से उठ के सीधा वैकुंठ चले जाएंगे, तो पूरे इल्यूजरी नेटवर्क से ही निकल जाएंगे, क्योंकि स्वर्ग भी जो है वो इल्यूजरी एनर्जी का ही पार्ट है। वो एक ब्रह्मांड, वहाँ जो देवी देवता रहते हैं वो हमारी तरह ही जीव हैं, लेकिन बहुत पुण्यवान हैं, इसलिए उन्हें वो पावर्स दिए जाते हैं। जैसे हम लोग यहाँ देखते हैं ना, एम एल ए एम पीज़ को आ, वो बना दिया जाता है, वाटर इरिगेशन डिपार्टमेंट, किसी को फाइनेंस डिपार्टमेंट, किसी को डिफेंस में, किसी को होम मिनिस्ट्री। तो ऐसे नहीं कि वो पुलिस होना चाहिए, लेकिन उसको मिनिस्ट्री मिल जाती है, उसके आदेश पे, उनके आदेश पे सब काम होता है। तो वैसे ही हमारा जो है, हमें आ, हमें जो जीव है हम में से जो बहुत पुण्यवान है, उन्हें स्वर्ग में जगह मिलता है। और कई बार लोग तैंतीस कोटि देवी देवता को तैंतीस प्रकार बोलते हैं, लेकिन तैंतीस प्रकार नहीं है, तैंतीस कोटि काउंट में है, ठीक है। अरे हम मनुष्य ही इधर महाराष्ट्र हमारे इंडिया में ही एक सौ अड़तीस करोड़ है, महाराष्ट्र में बारह करोड़ है, बिहार में ग्यारह करोड़ है, यूपी में बाईस करोड़ है, इधर Jharkhand में साढ़े तीन करोड़ है। हाँ, कि तू तू यहाँ यहीं इतने हैं तो वहाँ क्यों नहीं होंगे, है ना। अब वो हमें हजम होने के लिए टाइम जाता है, तो हम लोग उसको थर्टी कोटि को प्रकार बना के डिक्लेयर करके भाग जाते हैं। ऐसे नहीं, मेरे को खुद फिफ्टी फाइव से सिक्सटी तो मुझे मालूम है जो एक्चुअल टॉप देवता हैं, उसके ऊपर तो मतलब और भी अनलिमिटेड है। तो ये समझने वाली बात है कि पुण्य क्या है, पाप क्या है, कर्म क्या है, अकर्म क्या है, विकर्म क्या है। अब आप में से किसी को क्वेश्चन हो तो पूछ लीजिएगा इसमें, क्योंकि इसके आगे जो मैं अभी बताने वाला हूँ वो एक डायग्राम है कि ये कर्म आता कहाँ से है, ठीक है, और ये कर्म आता कहाँ है, जाता कहाँ है, हमें देखता कौन है, हमारा साक्षी कौन है, इसमें मैं बताने वाला हूँ आपको। आप जो भी कार्य करते हैं आपको लगता है कि कोई नहीं देख रहा है, लेकिन हर कोई देखता है, ठीक है। और कौन सा कर्म करने से वो मतलब जैसे फॉर एग्जाम्पल कोई आपको मारने आया है, बंदूक लेके आया, कहाँ है, मुझे मारना है, तो जब मारने जाते हैं तो आपको आप सच बोल दीजिएगा, हाँ वो वहाँ छुपा है, तो आपने बोला सच, तो आपको लग रहा है हाँ ये मैंने सच बोला, अच्छा किया, लेकिन क्योंकि उसमें जीव हानि हुआ, अगर आप नहीं बोल देते तो जीव हानि बच जाता, तो आपने आपने एक्चुअली ये पुण्य किया और ये इतना बड़ा पाप कर दिया। तो सच बोलना कि झूठ बोलना, तो उस समय आपका वहाँ वो वहाँ नहीं है, ये बोलना सच हो जाता है। तो ये कैसे डिफिनेशन है इसका, इसको मैं कल के एपिसोड में लूँगा, आज के एपिसोड में सब ले लूँगा तो वो क्या वो हैवी हो जाता है। तो ये karma ऐसा है कि जैसे आपने अभी अब आप, आप जो काम कर रहे हैं तो आपको लग रहा है कि कोई नहीं देख रहा, मुझे कोई नहीं देख रहा, आप छुप के कर दीजिएगा, लेकिन कौन देख रहा है, तो ये शास्त्रों से हम आपको पढ़ के बताते हैं। लिखा है, भागवत पुराण में छठे स्कंद के पहले अध्याय के बयालीसवें श्लोक में लिखा है, कहते हैं सूर्यो अग्नि खम मरुद देवः सोमः संध्यायनी दिशः काम को स्वयं धर्म इति एतदहि यस्य साक्षिणः। ये सब आपके साक्षी हैं। कौन कौन साक्षी है जो जो आप काम कर रहे हैं? सूर्य, सन जो आपका सूर्य है, फायर अग्नि, आकाश स्काई जो आकाश है सब दिशा से, वायु जो वायु आपके आसपास है, देवतागण, चंद्र, संध्या का समय, दिन रात और दस दिशा होते हैं, दस दिशा, और जमीन, पानी और परमात्मा, ये सारे आपके साक्षी हैं। ये मेरा एक बुक है जो मैंने लिखा है, अगर आपको चाहिए तो वो कमेंट में लिख दीजिए, मैं आपको Lockdown के बाद कुरियर कर सकता हूँ। <laughs> इसमें मैंने सारे चीज़ कंपाइल करके रखे हैं, है ना। तो इससे क्या है कि जो नॉलेज आपको एक्चुअली चाहिए वो उसमें हमने दिया है। तो ये ये हमारे साक्षी हैं। कई बार लोगों को दस दिशा पता नहीं चलता, north south east west, north east south south west, फिर ये कौन सा है ये साउथ, हाँ साउथ वेस्ट, नॉर्थ वेस्ट, और ये आपका नॉर्थ और साउथ, ये सॉरी ईस्ट और साउथ ईस्ट। तो ये दस आठ दिशा हो गए, ऊपर और नीचे ऐसे दस दिशा हो जाते हैं। बोलते हैं ना उजळल्या दाही दिशा, हाँ तुकाराम महाराज के अभंग में आता है ना, दस दिशा उजळल्या, दस दिशा खिल गए। हाँ ऐसा कहते हैं कोई भगवान का नाम लेता तो तुकाराम महाराज कहते हैं विट्ठल भगवान दसों दिशा में आके खड़े हो जाते हैं। तो चलिए हम लोग फेसबुक पे ही भगवान विट्ठल का दो मिनट के लिए नाम लेते हैं, मेरे साथ बोलिए। आपका आवाज़ तो मुझे आएगा नहीं, लेकिन आप अपने जगह पे ले सकते हैं। हम दो मिनट एक तीस सेकंड के लिए विट्ठल जी का नाम लेते हैं। विट्ठल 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 विट्ठल, सभी लोग बोलिए अपने अपने जगह। विट्ठल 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 विट्ठल। हाँ, जब आप भगवान का नाम लेते हैं तो भगवान ऊपर नीचे आगे पीछे दाएं बाएं ईस्ट वेस्ट सब जगह आ जाते हैं। सुदर्शन चक्र गरुड़ सब आ जाते हैं। तो भक्तों को डरने का जरूरत नहीं है। प्रभुपाद जी जब कैलकाटा में थे Srila Prabhupada, तो तभी वर्ल्ड वॉर हो रहा था, सेकेंड वर्ल्ड वॉर। वो बोल रहे थे मैं वहाँ पकौड़े तल के खा रहा था। वो बोले भक्तों को इतना चिंता करने का ज़रूरत नहीं है क्योंकि अभी वर्ल्ड वॉर फोर होने के चांस हैं। ठीक है, मैं तीन तारीख के बाद आपको बताऊंगी क्या तैयारियां चल रही हैं। Lockdown को आप, आपको इसलिए रखा गया है कि आप अंदर रहें और बाहर जो है वो बहुत नेशनल लेवल पे तैयारी सब कंट्रीज़ कर रहे हैं। ठीक है, इसमें इसलिए एक अलग वर्जन है। ठीक है, तीन तारीख के बाद be live and tuned with me. <laughs> तो एक बार एक क्या हुआ था, एक, एक बुचर था। वो बुचर जो था एक गाय को मारने के लिए भागा था। वो भाग रहा था तो एक तिराहा था। तिराहा मतलब तीन रास्ते जहाँ जुड़ते हैं उसको तिराहा बोलते हैं।
वाह, यहाँ ममता शर्मा जी जो है विट्ठल विट्ठल टाइप कर दिए हैं, बहुत सुंदर बहुत सुंदर, आपको अनंत आयुष्य। और ये राघव पांड्या जी कह रहे हैं I want that book प्रभु जी। ये राघव पांड्या मुझे लगता है हार्दिक पांड्या के ही रिलेटिव दिख रहे हैं। <laughs> तो कोई बात नहीं। तो तिराहा जो था, मतलब चौक मतलब चार रास्ते, तिराहा यानी तीन रास्ते। तो जो बुचर था और, और तिराहा के चौक पे ब्राह्मण वहाँ खड़ा था। तो वहाँ से जो वो आए और बुचर आया और उसने पूछा कि यहाँ से गाय गई है, कहाँ गई है? तो जिस दिशा में गई थी उस दिशा पे उंगली हाथ दिखा दिया था ऐसे, उन्होंने हाथ दिखा दिया, हाथ दिखा दिया तो आ, आ, ये बुचर ने जाके गाय की हत्या कर दी। फिर 20-25 साल बाद यही ब्राह्मण बूढ़े हो गए थे तो भिक्षा मांगने गए थे। तो जब भिक्षा मांगने गए वहाँ पे तो वो आ, हाथ फैला के वो बोले उस स्त्री को, वो यंग लेडी थी, उसको बोले कि भवती भिक्षाम दे ही। तो भिक्षा मांगने गए तो उस लेडी ने क्या किया था, अपने पति की हत्या कर दी थी और इसको बोला कि तुम्हें मेरे साथ शादी करना पड़ेगा, नहीं तो मैं ये पति का डेथ का इल्जाम तुम्हारे ऊपर लगा दूंगी। तो बोले अरे मैं तो ब्राह्मण हूँ, मैं ये सब मेरा क्यों तुम ऐसा कर रही हो? तो वो चिल्लाने लगी, देखिए देखिए, हाय हाय, पैसे के लोभ में इस आदमी ने मेरे पति को मार दिया। तो तभी वो फिंगरप्रिंट वाले सिस्टम नहीं थे <laughs> तो गांव वालों ने ब्राह्मण को पकड़ा, तुम इतने विद्वान होते हो ऐसे कैसे कर सकते हो? तो बोला अरे भैया मैंने नहीं किया। बोला नहीं अब राजा के पास जाना पड़ेगा। तो राजा ने बोला हाँ कोई और प्रमाण है नहीं, तो इसको जो है वो ये वाला हाथ काट दो, क्योंकि इसको मृत्युदंड नहीं दे सकते, क्योंकि समाज का काम किया है लेकिन ये गलत काम करने का, इसका हाथ काट दो। अब हाथ काट दिया तो वो अपने गुरु के पास गया, ब्राह्मण जी अपने गुरु के पास गए, ऋषि मुनि के पास गए, बोले गुरु जी मैंने जीवन में कभी कुछ बुरा नहीं किया किसी का, तो क्यों मेरा हाथ कटा? तो ऋषि मुनि बोले क्योंकि तुमने उस गाय को उस हाथ से हाथ दिखाया था, जबकि उसका प्राण बचाना तुम्हारा कर्तव्य है, तो इसलिए वो गाय जो मर गई वो लड़की के रूप में जन्म ली। वो जो बुचर था, ये उसी लड़की बुचर से शादी किया उसने, और उसने उस बुचर की हत्या कर दी और तुम्हें फंसा के तुम्हारा हाथ भी कटवा दिया। तो इसको बोलते हैं रिएक्शन, द परफेक्ट. ऐसा कहते हैं इंग्लिश में, the the grinder of the of God grind slowly but very fine. भगवान सबको अपना अपना रिएक्शन देते हैं, वक्त आने पर ऐसा देते हैं कि वो याद ही रखता है। ठीक है, तो कभी किसी का बुरा मत करिएगा। यही धृतराष्ट्र जो थे, उन्होंने पचास जन्म पहले सौ पंछियों को मारा था, उनके बच्चों को मारा था, और फिर उसको पचास जन्म बाद वो मौका मिला तो उसका उनके साथ भी वही हुआ, उनके सौ बच्चे मारे गए थे। जबकि व्यासदेव युद्ध से पहले ही बोल दिए थे कि आपके सौ बच्चे मारे जाएंगे, आप युद्ध मत करो, दे दो युधिष्ठिर को, लेकिन फिर भी धृतराष्ट्र नहीं माना, आसक्ति, अंधा हो गया था अपने पावर को लेके। तो ये है।
तो कृपया करके किसी को कुछ प्रश्न है तो पूछिए। हम पार्ट टू में कंटिन्यू करेंगे, हो सकता है कर्म खत्म ना हो तो मैं पार्ट थ्री में भी ले जाऊं, है ना। तो आपको कुछ क्वेश्चंस हैं यहाँ पे, मैं थोड़ा दो मोबाइल्स हैं तो आगे पीछे करूँगा। और एक बार कृपा करके हमारे गांव गांव आइए। अच्छा ये तो कोई गांव में बुला रहे हैं, ठीक है, मुझे सारे कमेंट्स तो नहीं दिख रहे हैं पर ठीक है। तो ये बेसिकली कर्म का नॉलेज है कि आप जो अच्छा करेंगे तो आपके साथ अच्छा होगा, आप अगर बुरा करेंगे तो आपके साथ बुरा होना ही है। अच्छा, अगर आपने बुरा किया है तो आप कैसे प्रायश्चित कर सकते हो, ये मैं आपको आने वाले एक दो एपिसोड्स में बता दूंगा, ठीक है। एक तो भक्ति भी करना है, दूसरा है कि ऐसे भी कुछ प्रायश्चित हैं जिससे आप आप पाप किए हैं इसका प्रमाण क्या है, और आप पुण्य कर रहे हैं इसका प्रमाण क्या है, ये सब जानने के लिए कल हमारे साथ लाइव बने रहिएगा। 57 हो गया है, थ्री मिनट्स बचे हैं। तो कभी-कभी ऐसे तो जनरली मेरा लेक्चर जब मैं नॉर्मली कहीं जाता हूँ तो लंबा खिंच जाता है। मेरे को एक कॉलेज में बुलाया था बॉम्बे में, डीजे सांगवी में, वो प्रिंसिपल सब बैठे थे, प्रोफेसर से लेके सारे बच्चे बैठे थे। एक घंटे का टाइम था, मैंने ढाई घंटा लेक्चर दे दिया, कोई नहीं हिला। लेकिन अभी ये क्या है, ऑनलाइन वाला सिस्टम आ गया है, है ना। तो अभी चाहता हूँ कि डिसिप्लिन में, what is the best thing to do Prabhu ji? तो best thing to do is chant Hare Krishna and be happy, ठीक है। धर्म गोराने का एक क्वेश्चन है, in your last lecture you said that Lord Shiva virya dropped down, it created gold. एक मिनट, सी मोर में जाना पड़ेगा मेरे को, क्या लिखा है। In that lecture Pavandev collected the virya and put in the womb of Mata Anjani and Lord Hanuman appearance, please clear कीजिए। तो एक्चुअली ये कैसा है, गोल्ड बना ये तो प्रूफ है ही, और दूसरा क्या है कि इट डज नॉट मीन कि वो वो कहीं वीर्य, देखो कैसा है, वो वीर्य कहीं जाके नहीं दिया ऐसा नहीं है, लेकिन वो वो जो था water water fell off also became gold. ये दोनों भी ऐसा नहीं कि एक ही होना चाहिए। तो अंजनेय का तो मुझे चेक करना पड़ेगा क्योंकि मैंने ये सुना नहीं था, लेकिन मैं एक बार पढ़ लूँगा। I ask Keshavananda प्रभु जो रामायण में एक्सपर्ट है, तेरहवां अध्याय समझाएंगे, उसके बाद आप घर में रहने लायक नहीं बचेगा, संन्यास ले लीजिएगा। <laughs> और किसी का कोई क्वेश्चन एक्चुअली नीचे ऊपर दिख नहीं रहा है। तो बहुत बहुत धन्यवाद आप सबका, आप लोग ऑनलाइन थे आज, करीबन thirty plus twenty two fifty five लोग ऑनलाइन हैं। बाद में दिन भर लोग देखते भी हैं, कुछ लोग ऑफिस में बैठ के देखते हैं, बाद में डे टाइम में देखते हैं, कुछ लोग घर में बैठे अभी खाना बनाने का टाइम रहता है। तो मैं ये टॉपिक को इसलिए अगला और नहीं एक्सटेंड कर रहा हूँ क्योंकि वो फिर और लंबा रह जाएगा। तो कल हम बहुत कुछ जो मैंने अभी आपको बताया पार्ट टू में देखेंगे, ये पार्ट थ्री तक जा सकता है। तो कर्म क्या है इसको अच्छे से समझिए और इसके और इंट्रिकसीज को जानिए, ठीक है। बहुत बहुत धन्यवाद। Hare Krsna. Srila Prabhupada की जय। निताई गौर प्रेमानंदे।